दोस्तों, आज की इस video में हम बिल्कुल नए तरीके से phone Pe account बनाना सीखने वाले हैं। बिल्कुल आसान भाषा में एकदम नए तरीके से मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि आप phone Pe account कैसे बना सकते हैं और हम phonepe में अपने बैंक अकाउंट को ऐड करना भी इसके बाद सीखने वाले हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में जाके phonepe एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल की हुई है तो मैं इसे अभी ओपन कर लूँगा। ओपन करने के बाद कुछ इस टाइप का यहाँ पे आपसे दिखाई पड़ता है। यहाँ पे ऑटोमेटिकली कुछ नंबर ये आपके ले लेता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आपका मोबाइल नंबर इनमें से है तो आप इनमें से सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज आप नन ऑफ the above वाले ऑप्शन पे टिक कर सकते हैं और अपना वो वाला मोबाइल नंबर आपने यहाँ पे एंटर कर लेना है, जो भी मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट से लिंक है। मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओ टी पी फाइव डिजिट का भेजा जाएगा। ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसने ऑटोमेटिकली ये मैसेजेस से फैच कर लिया है और ऑटोमेटिकली इसमें ओ टी पी फिल हो गया है। अगर ऑटोमेटिकली आपका ये ओ टी पी फिल नहीं होता है तो मैनुअली आपने वो ओ टी पी वहाँ पे डाल लेना है। इसके बाद यहाँ पे कुछ परमिशन ये आपसे मांग रहा है। यहाँ पे आपने वाइल यूजिंग the app वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और जितनी भी ये कुछ परमिशन आपसे मांग रहा है सबको आपने अलाउ कर देना है। और इसके बाद यहाँ पे ये आपसे प्रोटेक्ट your account के लिए बोल रहा है, मतलब कुछ लॉक लगाने के लिए बोल रहा है। यहाँ पे आप इनेबल स्क्रीन लॉक वाला ऑप्शन इसमें चूज कर सकते हैं। इसके बाद कुछ इस टाइप का यहाँ पे phonepe में होम पेज दिखाई पड़ता है। यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, ऊपर की साइड लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ पे अपनी प्रोफाइल को आपने सबसे पहले तो एडिट करना है। यहाँ पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपने अपना नाम इस तरह से इसमें एंटर कर लेना है। यहाँ पे पेंसिल वाले आइकन पे आपने क्लिक करना है और अपना नाम यहाँ पे आपने एंटर कर लेना है। नाम के बाद आपकी अगर कोई ईमेल आईडी है तो ईमेल आईडी यहाँ पे आपने एंटर कर लेनी है और इसके बाद अपडेट चेंजेस वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। और चाहे तो आप इसमें अपनी फ़ोटो भी लगा सकते हैं। यहाँ पे कैमरा वाले आइकन पे क्लिक करके और यहाँ पे इसके बाद आप गैलरी में अपने रिडायरेक्ट ऑटोमेटिकली हो जाएंगे। यहाँ पे गैलरी से कोई भी फोटो आप इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं और इसमें अपनी फ़ोटो भी आप लगा सकते हैं। इसके बाद आपको बैक आ जाना है और यहाँ पे इसके बाद आपने अपना बैंक अकाउंट इसमें ऐड करना है। वो क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो एक ऑप्शन बैंक अकाउंट वाला आपको इसमें दिखाई पड़ता है। तो यहाँ पे पेमेंट मेथड के नीचे बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है और यहाँ पे ऐड न्यू बैंक अकाउंट वाले ऑप्शन पे इसके बाद क्लिक कर लेना है। और इसके बाद यहाँ पे अपना बैंक आपने सेलेक्ट कर लेना है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ पॉपुलर बैंक इसमें दिए हुए हैं, जैसे S B I, H D F C bank, I C I C I bank और नीचे की तरफ पूरी लिस्ट आपके बैंकों की दी हुई है। तो आपने इस लिस्ट में से अपने बैंक को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मेरा bank account State Bank of India में है तो यहाँ पे मैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया इसमें सेलेक्ट कर लूँगा। और इसके बाद आपने वो सिम अपनी सेलेक्ट कर लेनी है जो भी सिम आपकी बैंक अकाउंट के साथ लिंक है। तो यहाँ पे मैंने ये वाली सिम इसमें सेलेक्ट कर ली है और इसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है और इसके बाद जितनी भी ये परमिशन आपसे मांगता है सबको आपने अलाउ कर देना है। तो इसके बाद आपके मोबाइल नंबर से एक मैसेज भेजा जाएगा और यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं आपका जो बैंक ऐड होने की प्रोसेस है वो हो रही है। तो इसके बाद जितने भी बैंक अकाउंट आपके मोबाइल नंबर के साथ लिंक रहते हैं सबकी लिस्ट यहाँ पे आ जाती है। तो यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं दो बैंक अकाउंट मेरे मोबाइल नंबर के साथ लिंक हैं, तो यहाँ पे इनकी लिस्ट आ जाती है। तो यहाँ पे इसके बाद आपने प्रोसीड टू ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं आपके बैंक अकाउंट आपके phone pe account के साथ अभी लिंक हो चुके हैं। इसके बाद यह आपसे आपका प्राइमरी बैंक अकाउंट इसमें सेलेक्ट करने के लिए बोल रहा है। प्राइमरी का मतलब कोई भी आपको अगर phonepe में पैसा भेजता है तो कौन से बैंक अकाउंट में आपके पैसे आएंगे, तो इस तरह से आप इसमें प्राइमरी बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर सकते हैं। मैंने ये वाला अपना प्राइमरी बैंक अकाउंट सेलेक्ट कर लिया है और कंफर्म वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे इसके बाद आप देख सकते हैं आपके जो अकाउंट हैं वो ऐड सक्सेसफुली हो चुके हैं। इसके बाद बारी आती है यूपीआई पिन सेट करने की। छः डिजिट का यूपीआई पिन आपको सेट इसमें करना होता है, जिस यूपीआई पिन की मदद से आप कभी भी कहीं भी पेमेंट करते हैं। तो यहाँ पे ऑलरेडी मैंने इसमें यूपीआई पिन सेट किया हुआ था, तो मेरा यहाँ पे रीसेट पिन वाला ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है। आपका यहाँ पे ऐड पिन वाला ऑप्शन दिखाई पड़ेगा। तो यहाँ पे रीसेट पिन या ऐड पिन वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। आप दो तरीके से अपने यूपीआई पिन को सेट कर सकते हैं, या तो आधार नंबर से आप अपने यूपीआई पिन को सेट कर सकते हैं अगर आपका आधार नंबर आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक है तो, अदरवाइज आप अपने एटीएम कार्ड से भी अपने यूपीआई पिन को सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे एटीएम कार्ड वाला ऑप्शन हमने सेलेक्ट कर लिया है और इसके बाद आपने प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं आपके कार्ड के ये लास्ट छः डिजिट इसमें डालने के लिए बोल रहा है। सोलह नंबर का आपके कार्ड में डिजिट लिखे होते हैं फ्रंट साइड में, तो यहाँ पे लास्ट के छः डिजिट ये आपसे एंटर करने के लिए बोल रहा है। तो लास्ट के छः डिजिट डालने के बाद आपने अपनी वैलिडिटी अपने कार्ड की यहाँ पे डाल लेनी है। यहाँ पे मैंने मंथ यहाँ पे डाल लिया है और ईयर भी इसमें कुछ इस तरह से डाल लिया है। इसके बाद आपने प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे बैंक से एक ओटीपी भेजा जाता है, उस ओटीपी को यहाँ पे आपने एंटर कर लेना है। ओटीपी डालने के बाद आपने यहाँ पे टिक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और इसके बाद आपने अपना छः डिजिट का यूपीआई पिन इसमें सेट कर लेना है। यूपीआई पिन सेट करने के बाद आपको टिक या यस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और दोबारा से अपने यूपीआई पिन को छः डिजिट का जो आपने यूपीआई पिन डाला था उसको आपने दोबारा से इसमें कंफर्म कर लेना है। दोबारा से यूपीआई पिन डालने के बाद आपको यस वाले ऑप्शन पे इसके बाद क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे अभी ये कुछ देर प्रोसेसिंग में आपकी ले रहा है। तो यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं आपका यूपीआई पिन अभी सक्सेसफुली सेट हो चुका है। यहाँ पे मैसेज भी हमें दिखाई दे दिया है। तो यहाँ पे इसके बाद जितने भी बैंक अकाउंट आपके हैं सब में आपने ऐसे ही अपना यूपीआई पिन सेट कर लेना है। आप सेम यूपीआई पिन भी इसमें सेट कर सकते हैं और अलग-अलग यूपीआई पिन भी अलग-अलग बैंक अकाउंट के लिए सेट कर सकते हैं। तो इसके बाद आपने क्या करना है, डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे अभी आपका
phonepe account पूरी तरह से रेडी हो चुका है।
यहाँ पे आपकी प्रोफाइल आईडी भी क्रिएट हो चुकी है। यहाँ पे आपने अपना नाम भी डाल लिया है और यहाँ पे आपने अपना बैंक अकाउंट भी इसमें डाल दिए हैं।
या
और बैलेंस चेक करने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे फ्रंट में ही आपको होम पेज में चेक बैलेंस वाला एक ऑप्शन दिखाई पड़ता है। तो यहाँ पे चेक बैलेंस वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है और वो बैंक अकाउंट इसमें सेलेक्ट करना है जिस भी बैंक अकाउंट का आप बैलेंस चेक करना चाहते हैं। तो जैसे अगर मैं इस बैंक अकाउंट का बैलेंस चेक करना चाहता हूँ तो ये बैंक अकाउंट मैंने सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पे इसके बाद आपने छः डिजिट का अपना यूपीआई पिन इसमें एंटर कर लेना है, वही यूपीआई पिन जो आपने अभी थोड़ी देर पहले क्रिएट किया था। जैसे ही आप अपना छः डिजिट का यूपीआई पिन इसमें डालते हैं और टिक वाले ऑप्शन या यस वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो उसके बाद आपका बैलेंस आपको इसमें दिखाई देने लगता है। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल नए तरीके से, बिल्कुल आसान तरीके से phone pe account अपना क्रिएट कर सकते हैं।